देखिए, जैसा कि मैंने कल के एनालिसिस वीडियो के अंदर साफ-साफ कह दिया था, यहाँ पर आप लोगों को कह दिया था, ये जो रेंज है, अगर इस रेंज के अंदर बैंक निफ्टी कामकाज करती है कल के दिन, तो आप लोगों को इस रेंज के अंदर बिल्कुल भी कॉल और पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है। और आज के दिन आप लोग देख सकते हो, क्लियर कट यहाँ पर देख सकते हो, आज के दिन बैंक निफ्टी के अंदर क्या हुआ है, पूरा का पूरा दिन क्या हुआ है, टाइम पास हुआ है। देख भैया, यहाँ पर मैं कोई भी हवा हवाई के अंदर बात नहीं करता हूँ, तू लोग यहाँ पर देख सकता है, बिल्कुल लाइव प्रूफ है। अगर कल वाला एनालिसिस वाला वीडियो नहीं देखा है ना, तो जा कर के देख लेना, ठीक है। यहाँ पर तू लोग खुद देख सकता है, इसी लेवल से देख सकता है, यहाँ से क्या लिया गया, सपोर्ट लिया गया और इसी रेंज के अंदर कामकाज किया आज के दिन बैंक निफ्टी के अंदर, देख सकते हो। देखिए कल निफ्टी फिफ्टी का एक्सपायरी है और कल के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर कैसा मूवमेंट रह सकता है, क्या कल के दिन निफ्टी फिफ्टी के अंदर बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है या फिर बड़ा अप रैली देखने को मिल सकता है, कौन सा लेवल से हीरो टू जीरो का सेटअप बनेगा, जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर आप लोगों ने ये एनालिसिस का वीडियो देख लिया तो आप लोगों को कोई और भी एनालिसिस का वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, ये मेरा चैलेंज है। अगर आप लोगों को यकीन नहीं होता है तो पिछले 10 दिन का एनालिसिस वाला वीडियो जा करके देख लेना, क्या तुम लोगों को वहां पर 95% का एक्यूरेसी मिला है या नहीं मिला है। तो स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर OPTION TRADING TECHNICALANALYSIS में। तो फटाफट से भाई मेरे लाइक कर दे, चैनल पर नए हो तो भाई मेरे सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ भाई मेरे बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। देखो भाई मेरे, लाइक करने से तेरे लोगों के जेब से कुछ भी नहीं जाता है, ना तो मेरे जेब में कुछ भी आता है, अगर तेरे लोगों के मन में अगर ये सवाल होगा तो। अब चलो बिना देरी करते हुए हम कल का ट्रेड प्लान करते हैं। तो देखो पहले हम देखेंगे बैंक निफ्टी और उसके बाद देखेंगे हम निफ्टी फिफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं हम बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर हैं, यहाँ पर हमने पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगा दिया है। अब जो बैंक निफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट रहने वाली है, बिल्कुल ध्यान से समझ लेना, अगर समझना हो तो, अगर नहीं समझना हो तो भाई मेरे वीडियो को करो यहीं बंद और जा सकता है, क्योंकि तेरे जैसे लोगों का यहाँ पर कुछ भी नहीं बनने वाला है। अब देखो बैंक निफ्टी के अंदर जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है वो रहने वाली है, बिल्कुल ध्यान से समझ ले, यहाँ पर 43,790 का। मान ले अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है, ध्यान से समझ ले, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पर क्या करना होगा, तेरे लोगों को यहाँ पर करना होगा वेट। गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिटेस्ट करने आती है, क्या करने आती है, सांस लेने आती है, पानी पीने आती है, खाना खाने आती है। और यहाँ पर जब तेरे लोगों को बुलिश कैंडल के अंदर मोटाई, चौड़ाई, लंबाई अच्छे से दिखाई दे देती है, तब तू लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकता है और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकता है, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा तैंतालीस हजार आठ सौ नब्बे का। यहाँ पर तू लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकता है या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकता है। अब मान ले अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग लेने के बाद और इस लेवल पर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर एक रेंज बनाती है, क्या बनाती है? रेंज बनाती है। रेंज बनाने के बाद जब इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब तो तू लोग यहाँ पर सेफ कॉल बाय कर सकता है, या फिर इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब तू लोग यहाँ पर सेफली पुट बाई कर सकता है। अब मान ले अगर कल के दिन बैंक निफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में तेरे लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर करना होगा वेट। अगर यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है ना तो यहाँ पर एक रेंज बनाएगी इस तरीके का कंसोलिडेट करके, और इस रेंज को अपने चार्ट के ऊपर तू लोग मार्क कर लेना। जब इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब तू लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकता है। ध्यान में रहे, जब इस रेंज को यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब भी तू लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकता है। अब जो बैंक निफ्टी के अंदर इंपोर्टेंट सपोर्ट रहने वाली है, जो कि रहने वाली है ये वाला लेवल अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लेना अच्छे से, जो कि लेवल है तैंतालीस हजार चार सौ अस्सी का। मान ले अगर कल के दिन बैंक निफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में तेरे लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, वेट करना होगा। गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है और तेरे लोगों को यहाँ पर बियरिश कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे देती है, क्या मतलब समझ ले यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से, यानी कि मोटाई चौड़ाई लंबाई दिखाई दे देती है लाल कैंडल के अंदर, तब तू लोग यहाँ पर सेफली पुट बाई कर सकता है और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकता है, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा तैंतालीस हजार तीन सौ बीस का। यहाँ पर तू लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकता है या तो फिर अपना चढ़ावा को चढ़ा सकता है। अब तू लोग देख सकता है निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है ये, और कल क्या है निफ्टी फिफ्टी का एक्सपायरी है। तू लोग यहाँ पर देख सकता है कल के दिन मैं तेरे लोगों को यहाँ पर साफ-साफ कह दिया था 19,460 से लेकर के 19,360 के बीच में अगर निफ्टी फिफ्टी कामकाज करती है तो तेरे लोगों को यहाँ पर कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो तेरे लोगों का यहाँ पर लॉस हो सकता है। यहाँ पर तू लोग यहाँ पर लाइव प्रूफ देख सकता है, यहाँ पर वैसे ही हुआ है कि नहीं हुआ है आज के दिन। अगर तू लोग यहाँ पर टाइम पास करने आता है, चीज़ों को समझने नहीं आता है ना, तो तेरे लोगों का यहाँ पर लॉस तो पक्का हंड्रेड परसेंट ही रह सकता है। अब समझ ले कल के दिन तेरे लोगों को कैसे ट्रेडिंग सेटअप बनाना है, बिल्कुल ध्यान से समझ लेना।
अब देख ले निफ्टी फिफ्टी के अंदर जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है अपने चार्ट के ऊपर तू लोग मार्क कर लेना, जो कि लेवल है 19,510 का। मान ले अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो ऐसे कंडीशन में तेरे लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, बिल्कुल कान खोल करके सुन ले। अगर इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो सिर्फ यहाँ पर रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है, नहीं तो तेरे लोगों का यहाँ पर लॉस हो सकता है, क्योंकि इसके पीछे लॉजिक है। लॉजिक को भी समझ ले थोड़ा सा। लॉजिक क्या है, ये एक साइकोलॉजिकल लेवल है। अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के ऊपर गैप अप ओपनिंग ले लेती है तो इस लेवल से तेरे लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। इसीलिए मैंने तेरे लोगों को यहाँ पर कहा सिर्फ रिट्रेसमेंट पर ही एंट्री लेना है। या फिर दूसरा कंडीशन यहाँ पर क्या होगा, गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जब इस लेवल के ऊपर इस तरीके का कंसोलिडेट करती है और यहाँ पर एक रेंज बनाती है और उस रेंज को जब यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी या फिर ब्रेकडाउन करेगी, ब्रेकआउट करेगी, तब तू लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकता है, और जब ब्रेकडाउन करेगी तब तू लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकता है। अब मान ले अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है तो तेरे लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, बिल्कुल कान खोल करके सुन ले। अगर कल के दिन यहाँ पर फ्लैट खुल जाती है ना तो यहाँ पर तेरे लोगों को क्या करना है, वेट। यहाँ पर एंट्री कैसे लेना है ध्यान से समझ ले। यहाँ पर तेरे लोगों को लॉजिक को समझा देता हूँ। फ्लैट खुलने के बाद जब ऐसे यहाँ पर कंसोलिडेट करती है, यहाँ पर ध्यान से सुन ले, और रेंज बनाती है जब यहाँ पर, और इस रेंज को जब यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब तू लोग यहाँ पर सेफली कॉल बाय कर सकता है और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकता है, जो कि हमारा अगला रेजिस्टेंस होगा 19,580 का। यहाँ पर तू लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकता है या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकता है, या फिर जब इस जोन को यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब तू लोग यहाँ पर सेफली पुट बाय कर सकता है। अब जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाली है वो रहने वाली है ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 19,360 का। मान ले अगर कल के दिन निफ्टी फिफ्टी इस लेवल के नीचे गैप डाउन खुल जाती है तो ऐसे कंडीशन में तेरे लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर तेरे लोगों को करना होगा वेट। मान ले गैप डाउन खुलने के बाद जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेस करने आती है तभी तेरे लोगों को यहाँ पर पुट की एंट्री लेना है। इससे पहले तेरे लोगों को यहाँ पर पुट की एंट्री नहीं लेना है, नहीं तो तेरे लोगों का यहाँ पर लॉस हो सकता है। यहाँ पर रिट्रेसमेंट पर तू लोग यहाँ पर एंट्री ले सकता है और यहाँ तक टारगेट के लिए जा सकता है, जो कि हमारा अगला सपोर्ट होगा 19,290 का। यहाँ पर तू लोग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकता है या तो फिर अपना एसएल को ट्रेल कर सकता है। अब चलिए बात कर लेते हैं जीरो टू हीरो कॉल का। तो बिल्कुल ध्यान से समझ ले कैसे तेरे लोगों को यहाँ पर हीरो टू जीरो का सेटअप बनाना है, बिल्कुल ध्यान से समझ ले। देख ले, जब तक कंडीशन को यहाँ पर सर्टिफाई नहीं करेगा तब तक यहाँ पर बिल्कुल भी कॉलर पुट के चक्कर में नहीं पड़ना है तेरे लोगों को। देख एक बजे से लेकर के ढाई बजे के बीच में 19,500 के लेवल पर मिलती है निफ्टी फिफ्टी और जिसकी प्रीमियम पाँच से लेकर के पंद्रह रुपए तक की होगी, वहां पर तू लोग कॉलर पुट दोनों बाई कर सकता है। या फिर एक बजे से लेकर के ढाई बजे के बीच में 19,300 के लेवल पर मिलती है निफ्टी फिफ्टी या फिर 19,350 के लेवल पर मिलती है निफ्टी फिफ्टी और जिसकी प्रीमियम पाँच से लेकर के पंद्रह रुपए तक की होगी, वहां पर तू लोग कॉलर पुट दोनों बाई कर सकता है। तो आशा करता हूं तेरे लोगों को बैंक निफ्टी और निफ्टी फिफ्टी की सारे लेवल अच्छे से समझ में आ गई होगी। तू लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लेना ताकि तेरे लोगों को कल के दिन कामकाज आ सकती है। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।